नमस्कार, मैं हूं रजनीश कुमार और आज का हमारा टॉपिक है ब्रिटिश भारत और ब्रिटिश भारत के अंतर्गत हुए जो गवर्नर जनरल थे उनके कार्यकाल में हुए मुख्य कार्य। तो सी ए ONLINE Classes में आपका स्वागत है। दोस्तों, वीडियो शुरू करने से पहले चैनल को सब्सक्राइब करें, शेयर करें, लाइक करें, कमेंट करें। तो जो ब्रिटिश सरकार थी उन्होंने यहाँ अपने जो नुमाइंदे थे वो तैनात किए थे और उनको गवर्नर जनरल कहा जाता था। तो ब्रिटिश भारत ने में सबसे पहले ब्रिटेन ने 1773 में गवर्नर जनरल नियुक्त किया था और 1773 से सत्रह पंद्रह अठारह सौ सत्तावन तक तेरह गवर्नर जनरल लाए गए। पहले गवर्नर जनरल थे वो वारेन हेस्टिंग थे, वारेन हेस्टिंग्स। तो 1773 से 1785 तक वारेन हेस्टिंग्स रहे। 1773 में इनके कार्यकाल में जो पहला एक्ट आया भारत में वो था regulating act. इस एक्ट के अंतर्गत निर्देशक मंडल में संविधान में परिवर्तन, फोर्ट विलियम के गवर्नर एवं उनके परिषद के चार सदस्यों द्वारा बंगाल की सरकार को चलाया जाना। तो बम्बई, मद्रास जैसे प्रांतों में शांति और युद्ध मामलों में गवर्नर जनरल को परिषद की देखरेख और नियंत्रण का अधिकार दिया गया। कलकत्ता में सुप्रीम कोर्ट की स्थापना की गई और इसके एक मुख्य न्याय, इसमें एक मुख्य न्यायाधीश होता था और तीन अन्य न्यायाधीश होते। तो जो पहले मुख्य न्यायाधीश थे वो इम्पे थे और कंपनी के सेवकों को किसी प्रकार के उपहार एवं घूस लेने पर रोक लगाई गई थी। तो ये आपके 1773 का regulating act था। इनके कार्यकाल में एक और एक्ट आया 1781 में। तो 1781 का एक्ट आया, इसके द्वारा गवर्नर जनरल परिषद एवं कलकत्ता सुप्रीम कोर्ट के न्यायिक अधिकारी क्षेत्र, न्यायिक जो कलकत्ता सुप्रीम कोर्ट था उसके न्यायिक अधिकार क्षेत्र का निर्धारण किया गया। इसके बाद इस इनके कार्यकाल में एक और एक्ट आया जिसको 1784 का पिट्स इंडिया एक्ट कहते हैं। तो इस एक्ट के अंतर्गत भारत सरकार की देखरेख एवं नियंत्रण के लिए छह सदस्यों वाले बोर्ड की स्थापना की गई और निर्देशक मंडल को भारत के सभी प्रकार की नियुक्तियाँ करने एवं बुलाने का अधिकार दिया गया। गवर्नर जनरल की शक्ति और कार्यक्षमता बढ़ाने का भी इसमें प्राविधान था। गवर्नर जनरल एवं परिषद को बम्बई एवं मद्रास प्रांतों के प्रजातंत्र युद्ध संबंधी कार्यों पर पूर्ण अधिकार प्राप्त हो गया पिट्स इंडिया एक्ट के तहत। इनके कार्यकाल में 1774 में रोहिला युद्ध एवं अवध के नवाब द्वारा अंग्रेजों के लॉर्ड की मदद से रुहेलखंड पर अधिकार करना था। इनके कार्यकाल में प्रथम मराठा युद्ध हुआ जो 1775 से 1782 तक चला और 1782 में सालबाई की संधि हुई। द्वितीय मैसूर युद्ध भी हुआ जो 1780 से 1784 तक चला और।
और इसी दौर में जो प्रथम मैसूर युद्ध हुआ था वो सत्रह सौ छियासठ से सत्रह सौ उनसत्तर में हुआ था। तो इनके कार्यकाल में द्वितीय मैसूर युद्ध हुआ था सत्रह सौ अस्सी से सत्रह सौ चौरासी तक। सत्रह सौ चौरासी में सर विलियम जोन्स एवं हेस्टिंग्स द्वारा Asiatic Society, Asiatic Court Society of Bengal की स्थापना की गई। तो इनके कार्यकाल में ही एशियाटिक कोर सोसाइटी की भी स्थापना की गई थी। सत्रह सौ पिचासी में जब इनकी इंग्लैंड वापसी हुई तो हाउस ऑफ लॉर्ड, जो ब्रिटेन का अपर हाउस है, उच्च सदन है, वहाँ पे Edmund Burke, Charles James Fox, Sheridan एवं गिलबर्ट इलियट द्वारा इन पर महाभियोग चलाया गया और एडवर्ड लॉ, प्लमर एवं डाल्स उनके समर्थन में थे और सात वर्ष तक चले लंबे मुकदमे के बाद इनको निर्दोष घोषित किया गया। दूसरे गवर्नर जनरल हुए लॉर्ड कॉर्नवालिस, जो सत्रह सौ छियासी से सत्रह सौ तिरानबे तक रहे। इनके कार्यकाल की मुख्य घटनाओं में सत्रह सौ नब्बे से बयानबे ईस्वी में हुआ तृतीय मैसूर युद्ध था और सत्रह सौ बयानबे में श्रीरंगपट्टनम की संधि हुई थी। सत्रह सौ तिरानबे में बंगाल एवं बिहार के स्थायी कर व्यवस्था तथा जमींदारी प्रथा की शुरुआत भी लॉर्ड कॉर्नवालिस ने की थी। सत्रह सौ तिरानबे ईस्वी में न्यायिक सुधार हुए और विभिन्न स्तरों पर कोर्टों की स्थापना की गई एवं कर प्रशासन को न्यायिक प्रशासन से अलग कर दिया गया। सिविल सर्विसेज की शुरुआत भी इनके कार्यकाल में हुई तथा प्रशासन का शुद्धिकरण के लिए सुधार किए गए। इनके बाद सर जॉन शोर सत्रह सौ तिरानबे से सत्रह सौ अट्ठानबे तक गवर्नर जनरल रहे। इनके कार्यकाल में स्थायी बंदोबस्त सत्रह सौ तिरानबे में लाया गया। तो इन जो सत्रह सौ तिरानबे में जब ये राजस्व बोर्ड के अध्यक्ष थे तो तब स्थायी बंदोबस्त लाया गया, जो इनके कार्यकाल का महत्वपूर्ण कार्य है। इनके बाद लॉर्ड वेलेजली सत्रह सौ अट्ठानवे से अठारह सौ पाँच तक गवर्नर जनरल रहे। सत्रह सौ अट्ठानबे में इन्होंने सहायक संधि व्यवस्था शुरू की थी और इस सहायक संधि व्यवस्था के तहत जो पहली सहायक संधि हुई थी वो हैदराबाद के निजाम के साथ हुई थी सत्रह सौ अट्ठानबे में। इनके कार्यकाल में चौथा मैसूर युद्ध हुआ सत्रह सौ निन्यानवे में और इस युद्ध में इनकी जीत के बाद इन लोगों ने मैसूर के कई भागों पर कब्जा कर दिया और बसीन की सहायक संधि 1802 में और द्वितीय मराठा युद्ध 1803 से 1805 भी इनके कार्यकाल में हुआ था। तंजौर एवं कर्नाटक राज्यों पर कब्जा करने के बाद मद्रास प्रांत की स्थापना भी लॉर्ड वेलेजली के समय हुई थी।
अगले गवर्नर जनरल हुए लॉर्ड मिंटो प्रथम, जो 1807 से 1813 तक गवर्नर जनरल रहे। मिंटो के पहले सर जॉर्ज वार्लो दो साल 1805 से 1807 के लिए गवर्नर जनरल बनाए गए और उन, उसके शासनकाल की मुख्य घटनाएँ बिचौर विद्रोह है जो 1806 में हुआ था। रंजीत सिंह के साथ अमृतसर की जो 1809 की संधि हुई थी वो लॉर्ड मिंटो के समय हुई थी और 1813 का चार्टर एक्ट भी इसके समय में ही आया था। तो चार्टर्ड एक्ट, एक्ट में भारतीय व्यापार व्यापार को ब्रिटिश विषयों के संबंधी मामलों के लिए खोल देने एवं कंपनी के चाय के व्यापार एवं चीनी, चीन के साथ व्यापार के एकाधिकार में कोई बाधा उत्पन्न न हो, ये व्यवस्था की गई थी। शिक्षा के विकास के लिए एक लाख रुपया दिया गया था और सेवा में आने से पूर्व कंपनी सेवकों को इंग्लैंड जाकर कुछ प्रशिक्षण करने की आवश्यकता बताई गई थी। तो ये 1813 का चार्टर्ड एक्ट था। इनके बाद लॉर्ड हेस्टिंग्स 1813 से 1823 तक गवर्नर जनरल रहे। तो इनके समय में नेपाल के साथ युद्ध हुआ था, जिसे गोरखा युद्ध कहा जाता था 1814 से 1816 में। इस युद्ध में विजय के कारण वो 1816 में मार्क्विज ऑफ हेस्टिंग्स बना। तृतीय मराठा युद्ध 1817 से 1818 में हुआ और इस युद्ध के पश्चात जो पेशवा का पद था उसे समाप्त कर दिया गया और उसके सभी क्षेत्रों पर अंग्रेज़ों का अधिकार हो गया। और 1818 में बम्बई प्रांत की स्थापना हुई और 1817 से 1818 में जो पिंडारी थे उनके साथ भी लॉर्ड हेस्टिंग के टाइम पे युद्ध हुआ था। गवर्नर थॉमस मुनरो द्वारा 1820 ईस्वी में मद्रास प्रांत में रैयतवाड़ी व्यवस्था लागू की गई थी। तो ये काफ़ी इम्पोर्टेंट है कि रैयतवाड़ी व्यवस्था किसके समय लागू की गई थी। तो तब गवर्नर जनरल हेस्टिंग्स था और जो मद्रास का गवर्नर था वो थॉमस मुनरो था। लॉर्ड एमहर्स्ट 1823 से 1828 तक गवर्नर रहा। तो इसके समय में 1824 से 1826 में बर्मा के साथ युद्ध हुआ, बर्मा का युद्ध हुआ और इन्होंने 1826 में इसके शासनकाल में भरतपुर पे कब्जा हुआ। इसके बाद गवर्नर बना लॉर्ड विलियम बेंटिक। तो 1828 से 1835 तक Lord William Bentinck governor general रहा। इसके समय में काफ़ी समाज, सामाजिक सुधार के कार्य भी हुए, जैसे सती प्रथा पे रोक लगी। तो अठारह में सती प्रथा पे लोग रोक लगी थी। ठगों का दमन किया गया। अठारह से 1835 तक ठगों का दमन का कार्य भी इन, इसी के कार्यकाल में हुआ। और 1833 में चार्टर एक्ट आया लाया गया। तो जो चार्टर एक्ट था उसमें मुख्य रूप से था कंपनी द्वारा चीन के साथ व्यापार और चाय के व्यापार का एकाधिकार समाप्त कर निःशुल्क व्यापार को भारत में लागू करना। फोर्ट विलियम के गवर्नर जनरल का भारत के गवर्नर जनरल के रूप में पुनः नामांक नामांक नामकरण किया गया। तो विलियम बैटिंग बंगाल प्रांत का गवर्नर के साथ साथ भारत का गवर्नर बना दिया गया 1833 के चार्टर एक्ट द्वारा। गवर्नर जनरल की परिषद में एक कानूनी सदस्य को लिया गया, जो मैकाले प्रथम कानूनी सदस्य थे। विधायी की जो विधायी केंद्रीकरण को समाप्त कर दिया गया था तो पूर्ण संपूर्ण तो ब्रिटिश भारत के लिए कानून बनाने का अधिकार गवर्नर जनरल और उसकी परिषद के पास आ गया। तो ये 1833 के चार्टर्ड एक्ट की प्रमुख बातें थी। मैकाले माउंट न्यू, माउंट यूट अनुदेश के अनुसार जो अंग्रेज़ी माध्यम में शिक्षा की शुरुआत 1835 में की गई। राजा राम मोहन राय 1830 में इंग्लैंड की यात्रा पे गए थे और वहीं 1833 में उनकी मृत्यु हो गई थी। तो राजा राम मोहन राय बहुत बड़े समाज सुधारक थे। मैसूर के राजा को इन्होंने पद से हटा दिया था 1831 में और उस, उसके सभी क्षेत्रों पे अपना कब्जा कर दिया था। जयंतिया एवं काचर पर 1832 में कब्जा हुआ। कुर्ग पर कब्जा 1833 में, आगरा प्रांत का गठन 1834 में और प्रांतीय अपील अपील अदालतों एवं सर्किट अदालतों की समाप्ति एवं उसके स्थान पर कमिश्नरों की नियुक्ति इन्हीं के कार्यकाल में हुई थी। नेक्स्ट जो गवर्नर बने वो थे लॉर्ड ऑकलैंड, जो 1835 से 1842 तक गवर्नर रहे। ऑकलैंड से पहल, पहले सर मैटकॉफ, जो कि एक छोटे समय के लिए प्रशासन का प्रभारी बनाया गया था, वो कुछ समय के लिए गवर्नर रहे सर मैटकॉफ। सर मैटकॉफ ने 1835 में भारतीय प्रेसों पे जो प्रतिबंध था उसको ख़त्म कर दिया था और जो ऑकलैंड था 1836 से 1842 में प्रथम अफगान युद्ध हुआ था ऑकलैंड में और युद्ध में अंग्रेज़ों को बहुत बड़ी क्षति उठानी पड़ी और इसके तहत ऑकलैंड को वापस ब्रिटेन बुलाया गया 1842 में। ऑकलैंड के बाद लॉर्ड एनबरो, एलनबरो 1842 से 1844 तक गवर्नर रहा, जो इसको बनाया गया था प्रथम अफगान युद्ध की समाप्ति पर और इसके समय में सिंध पे कब्जा हुआ 1843 में और ग्वालियर के साथ युद्ध हुआ था 1843 में ही।
इसके बाद लॉर्ड हार्डिंग 1844 से 1848 तक गवर्नर रहा। इसके समय पे प्रथम सिख युद्ध हुआ था जो 1845-1846 में हुआ और उसके बाद लाहौर की संधि हुई। 1846 में लाहौर की संधि हुई। स्त्री शिशु हत्या पर इन्होंने रोक लगवाई थी लॉर्ड हार्डिंग ने और गोंड एवं मध्य भारत में मानव बलि प्रथा को भी समाप्त करने का इनको श्रेय जाता है। अगला गवर्नर जनरल लॉर्ड डलहौजी को बनाया गया। लॉर्ड डलहौजी 1848 से 1856 तक गवर्नर जनरल रहा। तो लॉर्ड डलहौजी द्वितीय सिख सिख जो युद्ध हुआ था 1848-1849 में, तो ये इसी के समय हुआ था और इसके पश्चात इनका पंजाब पे कब्जा हो गया था। द्वितीय बर्मा युद्ध अठारह में हुआ था और इसमें बर्मा के निचले भाग पर इनका कब्जा हो गया था। इसके कार्यकाल में अठारह का चार्टर एक्ट आया और अठारह के चार्टर एक्ट में बंगाल के लिए अलग से लेफ्टिनेंट गवर्नर की नियुक्ति की गई और डलहौजी को भारत का प्रथम गवर्नर जनरल नियुक्त किया गया। भारतीय अधिकारियों की नियुक्ति करने एवं वापस बुलाने के लिए निर्देशक मंडल या कंपनी के अधिकार की समाप्ति और भारतीय सिविल सेवा के अंतर्गत भारतीय अधिकारियों की नियुक्ति के लिए खुली प्रतियोगिता परीक्षा की शुरुआत की गई। गवर्नर जनरल परिषद में अतिरिक्त सदस्यों को शामिल करना, जिसमें विधायी परिषद के रूप में कार्य करना था, ये अठारह के चार्टर्ड एक्ट की मुख्य बातें थी। डॉक्ट्रिन ऑफ लैप्स लागू किया गया और इसके तहत सतारा में 1848, संबलपुर अठारह झांसी अठारह नागपुर अठारह पे कब्जा किया गया और बाद में अवध पे भी कब्जा किया गया। वुड्स शिक्षा डिस्पैच अठारह और अंग्रेज़ों द्वारा जन समुदाय को शिक्षित करने की ज़िम्मेदारी इसके तहत की गई थी। रेलवे, जो रेलवे के विकास का श्रेय लाल डलहौजी को जाता है, तो बम्बई से थाने के बीच जो पहली रेल चली थी वो भी इसी के कार्यकाल में चली थी। और कलकत्ता से आगरा के बीच प्रथम लाइन और अठारह ईस्वी में डाक व्यवस्था की शुरुआत, तो ये काफ़ी इम्पोर्टेंट कार्य इसने किए थे, रेलवे की शुरुआत और डाक व्यवस्था की शुरुआत। विधवा पुनर्विवाह विधेयक अठारह लॉर्ड डलहौजी के समय पारित हुआ था। सभी प्रांतों में लोक निर्माण विभाग की स्थापना, जो पीडब्ल्यूडी है, उसकी स्थापना भी इसी के समय हुई थी। और संथाल विद्रोह 1855 1856 में जो हुआ था वो भी लॉर्ड डलहौजी के समय हुआ था।
लॉर्ड डलहौजी के बाद कैनिंग, लॉर्ड कैनिंग 1856 से अठारह सौ सत्तावन तक गवर्नर जनरल रहे। इसके समय में तीन विश्वविद्यालयों की स्थापना हुई, कलकत्ता, मद्रास एवं बम्बई, जो अठारह सौ सत्तावन में हुई थी। और इसी के समय में अठारह सौ सत्तावन का विद्रोह भी हुआ था, जिसे भारत का प्रथम स्वतंत्रता संग्राम कहा जाता है। तो ये लॉर्ड कैनिंग के समय हुआ था। इसके बाद भारत में गवर्नर जनरल की पदवी को ख़त्म कर दिया गया और यहाँ पे इंट्रोड्यूस किया गया वाइसराय को। तो जो पहला वाइसराय हुआ भारत का वो लॉर्ड कैनिंग था, जो अठारह सौ अट्ठावन से अठारह सौ बासठ तक रहा। महारानी विक्टोरिया की घोषणा एवं अठारह सौ अट्ठावन के इंडिया एक्ट के तहत ये सब हुआ। तो जो अठारह सौ अट्ठावन का इंडिया एक्ट था उसके तहत कंपनी का शासन समाप्त किया गया और ब्रिटिश क्राउन प्रिंस को भारत का आधिकारिक मुखिया घोषित किया गया। बोर्ड निदेशक एवं निदेशक मंडल को समाप्त किया गया। भारत के लिए एक राज्य सचिव की नियुक्ति की गई जो ब्रिटिश मंत्रिमंडल का सदस्य होता था, जो परिषदों जैसे भारत परिषद के, जिसके पंद्रह सदस्य थे, की सहायता से भारत पर शासन करेगा। सर सर चार्ल्स वुड्स को बोर्ड का निदेशक एवं अंतरिम अध्यक्ष घोषित किया गया था और भारत के प्रथम राज्य सचिव भी बनाया गया था। भारत का गवर्नर जनरल वाइसराय बना। लॉर्ड कैनिंग भारत का प्रथम वाइसराय बना इस एक्ट के तहत तथा साथ साथ गवर्नर जनरल भी बना रहा। ब्रिटेन एवं भारत के बीच सीधा टेलीग्राफ संपर्क बनाए जाने के कारण ब्रिटिश गृह सरकार तथा भारत के राज्य सचिव द्वारा वाइसराय के ऊपर नियंत्रण बढ़ाया गया। तो ये था अठारह सौ अट्ठावन का इंडिया एक्ट। ई आई सी ओ के यूरोपीय सैनिकों द्वारा अठारह सौ उनसठ में श्वेत विद्रोह भी इसी के समय हुआ था और अठारह सौ इकसठ में भारतीय परिषद विधेयक भी इसके समय लाया गया था। लॉर्ड एल्गिन दूसरे वाइसराय बने जो अठारह सौ बासठ में वाइसराय बने। अठारह सौ बासठ में ही इनकी मृत्यु हो गई और इनकी मृत्यु के बाद सर नेपियर और सर डेनिस द्वारा अठारह सौ बासठ से अठारह सौ चौंसठ तक प्रशासन की देखरेख की गई। इसके बाद लॉर्ड जॉन लॉरेंस अठारह से अठारह सौ उनसत्तर तक भारत में वाइसराय रहा। भूटान के साथ अठारह सौ पैंसठ में जो युद्ध हुआ था, ये भी इसी के समय हुआ था। कलकत्ता, बम्बई और मद्रास में अठारह में उच्च न्यायालयों की स्थापना की गई थी। तो इसी के समय में भारत में उच्च न्यायालयों की स्थापना की गई थी लॉर्ड जॉन लॉरेंस के शासनकाल में, कलकत्ता, बम्बई और मद्रास में।
इसके बाद वाइसराय बना लॉर्ड मेयो अठारह से बहत्तर तक। इसने भारतीय राजकुमारी, राजकुमारों की शिक्षा एवं राजनीतिक प्रशिक्षण के लिए दो कॉलेजों की स्थापना की। इसमें से प्रथम काठियावाड़ में राजकोट कॉलेज और दूसरा राजस्थान के अजमेर शहर में मेयो कॉलेज की स्थापना की गई थी। भारत के सांख्यिकी सर्वेक्षण का गठन भी लॉर्ड मेयो के समय हुआ था। कृषि एवं वाणिज्य विभाग की स्थापना भी की गई थी और राज्य रेलवे व्यवस्था की शुरुआत की गई। अंडमान में एक कैदी द्वारा अठारह में इसकी हत्या की गई। इसी जब ये वाइसराय था तो वाइसराय हो के समय जब ये वाइसराय था उसी समय इसकी हत्या कर दी गई थी अठारह में अंडमान में। इसके बाद ना, लॉर्ड नॉर्थ ब्रुक अठारह से अठारह तक वाइसराय रहा। प्रिंस ऑफ वेल्स एडवर्ड तृतीय 1875 में भारत की यात्रा पे लॉर्ड नॉर्थब्रुक के समय आया था। और अफगानिस्तान का जो प्रश्न था, अफगानिस्तान से संबंधित क्वेश्चन पे इसने अपना त्याग पत्र दे दिया था। लॉर्ड लिटन 1876 से 1880 तक वाइसराय रहा। 1876 का शाही उपाधि अधिनियम तथा रानी विक्टोरिया द्वारा भारत की महारानी की उपाधि प्राप्त करना, ये लॉर्ड लिटन के समय हुआ था। जनवरी 1877 में दिल्ली दरबार का आयोजन किया गया था और अठारह में वर्नाकुलर प्रेस एक्ट जो एक्ट लाया गया था प्रेस को कंट्रोल करने के लिए, ये भी इसी के समय लाया गया। द्वितीय अफगान युद्ध 1878 से 1880 तक लॉर्ड लिटन के समय हुआ। सर रिचर्ड स्ट्रेची के अधीन 1878 में प्रथम अकाल आयोग की नियुक्ति भी की गई थी, क्योंकि उस समय पे बहुत अकाल की समस्या होती थी, सूखा कई चीज़ों की वजह से, तो अकाल आयोग का गठन किया गया था 1878 में। लॉर्ड रिपन 1880 से अठारह तक अगले गवर्नर नियुक्त किए गए। अठारह में प्रथम फैक्ट्री विधेयक भी लॉर्ड रिपन के समय आया था। अठारह में भारत की प्रथम जनगणना भी इसी के समय हुई थी और भारत की जनसंख्या दो सौ चौवन मिलियन आंकी गई थी, लगभग साढ़े पच्चीस करोड़। और अठारह ईस्वी में स्थानीय स्वशासन की शुरुआत भी इसी के समय हुई थी। वर्नाकुलर प्रेस विधेयक को रद्द किया गया था अठारह में लॉर्ड रिपन के समय। और केंद्रीय वित्त का अठारह में जो विभाजन किया गया वो भी लॉर्ड रिपन के समय हुआ। सर विलियम हंटर के अधीन शिक्षण आयोग का अठारह में गठन किया गया था।
और इल्बर्ट बिल विवाद जो था वो अट्ठारह सौ तिरासी में इसी के समय हुआ था और अट्ठारह सौ तिरासी में अकाल संहिता भी इसी के समय लाई गई थी। लॉर्ड डफ डफरिन अठारह सौ चौरासी से अठारह सौ अट्ठासी तक वाइसराय रहे और तृतीय बर्मा युद्ध अठारह सौ पिचासी से अठारह सौ छियासी में इसी के समय हुआ था। और इसके समय पे एक महत्वपूर्ण घटना हुई भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की स्थापना अठारह सौ पचासी में। और उस समय लॉर्ड क्रॉस राज्य सचिव थे जिस समय भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की स्थापना हुई थी और भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की स्थापना ए ओ ह्यूम ने की थी। इसके बाद लॉर्ड लैंसडाउन वाइसराय बना, जो अठारह सौ अट्ठासी से अठारह सौ चौरानबे तक वाइसराय रहा। और अठारह सौ इक्यानवे का फैक्ट्री विधेयक भी लॉर्ड लैंसडाउन के समय आया था। सिविल सेवा का सामान्यतीय, प्रांतीय और अधीनस्थ तीन वर्गों में विभाजित किया गया था, जो लॉर्ड लैंसडाउन के समय हुआ। अठारह सौ बयानबे में भारतीय परिषद विधेयक भी लाया गया। ड्यूरेंड कमीशन की नियुक्ति भी इन्हीं के समय की गई। ड्यूरेंड जो लाइन है वो भारत और अफ़गानिस्तान को अलग करती है, तो इन्हों इसी के समय ड्यूरेंड रेखा का निर्धारण किया गया था। लॉर्ड एल्गिन द्वितीय इसके बाद वाइसराय बना, जो अठारह सौ चौरानबे से अठारह सौ निन्यानवे तक वाइसराय रहा। पूना में चापेकर भाइयों द्वारा अठारह सौ सत्तानवे में दो ब्रिटिश अधिकारियों की हत्या की गई। ये इसके समय की सबसे बड़ी घटनाओं में से एक था। इसके बाद लॉर्ड कर्जन 1899 से 1905 तक भारत का वाइसराय रहा। सर थॉमस के अधीन 1902 में विश्वविद्यालयों आवश्यक सुधारों हेतु तो सुझाव देने के लिए एक आयोग का गठन किया गया था और इसकी सिफारिशों के आधार पर 1904 ईस्वी में भारतीय विश्वविद्यालय विधेयक पारित किया गया था। तो भारतीय विश्वविद्यालय विधेयक 1904 में पारित किया गया था और सर थॉमस के अधीन जो आयोग विश्वविद्यालय आयोग सुधारों, विश्वविद्यालय में सुधारों के लिए लाया गया था, तो उसके तहत भारतीय विश्वविद्यालय विधेयक का विधेयक पास किया गया था। 1904 ईस्वी का जो प्राचीन स्मारक संरक्षण विधेयक भी इसी के समय पे आया और दिल्ली के पूसा में कृषि अनुसंधान संस्थान की स्थापना भी की गई थी। 1905 में इसके समय पे बंगाल का विभाजन हुआ था, पूर्वी बंगाल और पश्चिमी बंगाल दो भागों में। और 1904 ईस्वी में कर्नल यंग हंग हंस वेंट का तिब्बत अभियान भी लॉर्ड कर्जन के समय हुआ था। तो लॉर्ड कर्जन के समय हुई सबसे जो खराब घटनाओं में से एक मानी जाती है भारतीय इतिहास में, वो है बंगाल का विभाजन। जो बंगाल था उस समय क्रांतिकारियों का गढ़ बन चुका था और इसलिए इन लोगों ने बंगाल को विभाजित कर दिया था।
लॉर्ड मिंटो द्वितीय, जो 1905 से 1910 तक वाइसराय रहा, विभाजन विरोधी एवं स्वदेशी आंदोलन इसके समय पे बढ़ चढ़ कर आगे आए। सूरत अधिवेशन एवं कांग्रेस का विभाजन। 1907 में कांग्रेस में विभाजन हो गया था, एक तरफ़ गरम दल के लोग चले गए थे और एक तरफ़ नरम दल के लोग, तो ये 1907 में हुआ था। मार्लो मिंटो सुधार 1909 में भारतीय शासन अधिनियम के तहत लाया गया था और ढाका के नवाब आगा खां द्वारा 1906 में मुस्लिम लीग की स्थापना की गई थी, जो मुस्लिम लीग बाद में भारत से पाकिस्तान अलग बनाने के लिए एक कारण बना। तो मुस्लिम लीग की स्थापना नवाब आगा खां ने की थी। इसके बाद लॉर्ड हार्डिंग द्वितीय 1910 से 1916 तक वाइसराय रहा। बंगाल के विभाजन को ख़त्म कर मद्रास एवं बम्बई के तहत लॉर्ड गवर्नरशिप का गठन 1911 में इसी के कार्यकाल में हुआ। बिहार एवं उड़ीसा के लिए लेफ्टिनेंट गवर्नरशिप और असम के लिए मुख्य कमिश्नर की जो व्यवस्था की गई थी वो लॉर्ड हार्डिंग द्वितीय के शासनकाल में हुई थी। राजकीय राजधानी 1912 में कलकत्ता से दिल्ली स्थानांतरित की गई थी और इसका मुख्य कारण भी ये था कि कलकत्ता जो था वो क्रांतिकारियों का गढ़ बन चुका था, तो कलकत्ता से दिल्ली, और दूसरा कारण ये था कि कलकत्ता एक कोने में था और दिल्ली लगभग केंद्र में था, तो इसलिए कि दिल्ली को 1912 में राजधानी बनाया गया। राजा जॉर्ज पंचम जो जॉर्ज फिफ्थ थे एवं रानी मैरी का दिसंबर 1911 में दिल्ली में अभिषेक दरबार लगाया गया और इसे ही दिल्ली दरबार कहा जाता है। 1915 ईस्वी में गोपाल कृष्ण गोखले की मृत्यु हो गई थी, जो बड़े क्रांतिकारी और अहिंसावादी नेता थे और महात्मा गांधी के राजनीतिक गुरु भी कहा जाता है गोपाल कृष्ण गोखले को। तो गोखले की मृत्यु हो गई थी 1915 में। और मदन मोहन मालवीय एवं कुछ अन्य पंजाबी नेताओं द्वारा 1915 में हिंदू महासभा की स्थापना की गई थी। तो 1915 में मदन मोहन मालवीय और कुछ अन्य नेताओं द्वारा हिंदू महासभा की स्थापना की गई थी। इनके बाद लॉर्ड चेम्सफोर्ड 1916 से 1921 तक वाइसराय रहे। दो होम रूल लीगों की स्थापना भी हुई, जो पहला तिलक द्वारा अप्रैल 1916 में और दूसरा एनी बेसेंट द्वारा 1916 में ही स्थापित किया गया था। तो ये लॉर्ड चेम्सफोर्ड के समय हुई महत्वपूर्ण घटनाओं में से एक है।
इसके समय लखनऊ अधिवेशन एवं कांग्रेस का पुनर्मिलन, जो कांग्रेस के दो धड़े हो गए थे, उनको एक करने में एनी बेसेंट ने महत्वपूर्ण भूमिका निभाई, जो 1916 में लखनऊ अधिवेशन में इकट्ठा हुए थे। और कांग्रेस और मुस्लिम लीग के बीच भी लखनऊ समझौता हुआ था 1916 में, और इसके, इसमें महत्वपूर्ण भूमिका बाल गंगाधर तिलक ने निभाई थी। 1915 में गांधी का भारत वापस आना, इसके समय में ही महात्मा गांधी अफ्रीका से 1915 में भारत आते हैं और साबरमती आश्रम की स्थापना 1916 में करते हैं। और चंपारण सत्याग्रह जो 1917 में हुआ, ये महात्मा गांधी का जो असहयोग और अहिंसा अहिंसावादी आंदोलन का एक प्रयोग था, उसकी शुरुआत करते हैं। उस प्रयोग को चंपारण में पहली बार करने का कोशिश करते हैं और वो सफल भी रहते हैं। इसके बाद अहमदाबाद का सत्याग्रह 1918 में, खेड़ा सत्याग्रह 1918 में ही होता है। और जो ये खेड़ा आंदोलन था, इसमें महत्वपूर्ण भूमिका सरदार वल्लभ भाई पटेल ने निभाई थी। राज्य सचिव मांटिग्यू ने 1917 में अगस्त घोषणा और मॉन्टफोर्ड सुधार या 1919 का गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट इसी के समय आया था। तो जो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट था उसे मॉन्टफोर्ड सुधार भी कहा जाता है। इसमें प्रांतों में द्वैत शासन की व्यवस्था शुरू की गई थी और प्रांतों की सत्ता का हस्तांतरण, सत्ता का संघीय वितरण नहीं समझा जाना चाहिए, क्योंकि इस परिस्थिति में राज्यों को केंद्र द्वारा सत्ता प्रदान की गई थी, न कि संवैधानिक वितरण के लिए। और केंद्रीय विधायिका को द्विसदनीय, जिसमें राज्य परिषद और विधान विधायी सभा थे, बनाया गया। भारत में राज्य सचिव और उसके सहयोगियों का वेतन ब्रिटिश कर से दिया जाएगा। अभी तक वो भारतीय कर से वेतन प्राप्त करते थे। और भारत के उच्चायुक्त को लंदन में नियुक्त करना, जो कि भारत सरकार के प्रति जिम्मेदार होगा। तो ये जो 1919 का गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट था या माउंट माउंटेग्यू चेम्सफोर्ड सुधार या मॉन्टफोर्ड सुधार था, उसके तहत ये चीज़ें हुई थी। और एस एन बनर्जी के नेतृत्व में कुछ अनुभवी नेताओं द्वारा कांग्रेस से त्याग पत्र देकर एवं उनके द्वारा इंडियन लिबरल फेडरेशन की स्थापना 1918 में की गई थी। तो एस एन बनर्जी और कुछ अन्य कांग्रेसी नेताओं ने कांग्रेस से त्यागपत्र देके कांग्रेस से नाराज होकर इंडियन लिबरल फेडरेशन की स्थापना 1918 में की थी। इसके बाद रूलेट एक्ट आता है और 1919 का जो रूलेट एक्ट है उसी के विरोध में काफ़ी आंदोलन भी हुए थे। इसी के बाद जलियांवाला बाग हत्याकांड होता है, जहाँ जो 13 अप्रैल बैसाखी के दिन 1919 में घटित हुआ था, जहाँ पे जनरल डायर ने शांतिपूर्ण तरीके से आंदोलनरत लोगों पे गोलियाँ चलाई थी और उसमें काफ़ी लोगों की जान गई थी। इसी के समय तिलक 1 अगस्त 1920 में तिलक की मृत्यु होती है और खिलाफत समिति का गठन होता है और खिलाफत आंदोलन 1919 से 1920 की शुरुआत होती है। इसी के समय असहयोग आंदोलन भी होता है जो 1920 से 1922 तक चलता है। तो असहयोग आंदोलन महात्मा गांधी जी द्वारा चलाया जाने वाला भारत में पहला बड़ा अभियान था, जिसमें महात्मा गांधी ने लोगों से अपील की थी कि वो अंग्रेज़ों का हर तरफ से विरोध करें, हर तरफ से उनका असहयोग करें, उनका साथ न दें, जो विदेशी वस्त्र हैं, अंग्रेज़ों की नौकरी है, ये सब चीज़ें छोड़ दी जाए। तो लोगों ने बड़े स्तर पे उनका साथ भी दिया था, लेकिन उसके बाद एक घटना होती है और जिसमें, जिसकी वजह से महात्मा गांधी अपने आंदोलन को विड्रॉ कर लेते हैं। दिसंबर 1920 में कांग्रेस का नागपुर अधिवेशन होता है और इसमें कांग्रेस के संविधान में परिवर्तन होता है और पूना में महिला विश्वविद्यालय की स्थापना भी इसी के समय होती है 1916 में। सर एस पी सिन्हा की बिहार, जो बिहार के लेफ्टिनेंट गवर्नर के रूप में नियुक्त किए गए थे, तो सर सिन्हा को गवर्नर बन, जो गवर्नर बने थे वो प्रथम भारत, जो सर सिन्हा थे वो द्वितीय व्यक्ति थे जो भारत के ब्रिटिश संसद में गए थे। पहले जो व्यक्ति थे वो दादा भाई नेहरू जी थे जो ब्रिटिश संसद में सदस्य के तौर पे गए थे, और दूसरे थे एस पी सिन्हा, और ये बिहार के लेफ्टिनेंट गवर्नर भी नियुक्त किए गए थे। लॉर्ड रीडिंग 1921 से 1926 तक वाइसराय रहा और चौरी चौरा की घटना भी इसी के समय होती है, जहाँ पे चौरी चौरा नामक स्थान पे जनता एक पुलिस चौकी पे आग लगा देती है और वहाँ पे कुछ पुलिस वालों की मृत्यु हो जाती है। तो 5 फरवरी 1922 को ये घटना होती है और इसी की वजह से महात्मा गांधी असहयोग आंदोलन को वापस ले लेते हैं। सी आर दास देशबंधु और मोतीलाल नेहरू द्वारा 1922 में स्वराज पार्टी का गठन किया गया था, जो कांग्रेस के अंदर ही पार्टी थी, लेकिन जो अंग्रेज़ों के साथ जो कांग्रेस थी उन्होंने चुनाव लड़ने से इनकार कर दिया था, तो इस वजह से इन लोगों ने कांग्रेस के अंदर ही एक पार्टी की स्थापना की थी जो अंग्रेज़ों के शासन में भारत का प्रतिनिधित्व करने का काम करेगा। और इसी के इस समय जो रीडिंग था इसके समय पे रोलेट एक्ट को रद्द कर दिया गया। 1923 में भारतीय सिविल सेवा हेतु इंग्लैंड एवं भारत दोनों स्थानों पर एक साथ परीक्षा की शुरुआत की गई। भारतीय नौसैनिक नौसेना के अधिकारी वर्ग में भारतीयों का प्रवेश या उच्च स्तर पर भारतीयकरण भी शुरू हुआ लॉर्ड रीडिंग के समय। भारतीय कम्युनिस्ट पार्टी की स्थापना भी इसी के समय हुई 1925 में।
इसके बाद लॉर्ड इरविन 1926 से 1931 तक वाइसराय रहा। तो साइमन कमीशन की नियुक्ति 1927 में और कांग्रेस द्वारा कमीशन का बहिष्कार भी किया गया। तो लॉर्ड इरविन के समय साइमन कमीशन की नियुक्ति की गई थी। हारकोर्ट बटलर के नेतृत्व में इंडियन कमीशन की 1927 में नियुक्ति की गई और इस कमीशन की नियुक्ति भारतीय राज्यों एवं केंद्र सरकार के बीच अच्छे संबंध स्थापित करने के लिए किया गया था। तो ये कई बार पूछा जाता है, Buttler commission किस चीज़ के लिए बनाया गया था। तो भारतीय राज्यों एवं केंद्र सरकार के बीच अच्छे संबंध स्थापित करने के लिए बनाया गया था। और इसकी प्रतिक्रिया में राज्य की जनता द्वारा अखिल भारतीय रियासती जनता सम्मेलन, All Indian State People's Conference का 1927 में आयोजन किया गया था, दिसंबर 1927। प्रथम भारतीय युवा कांग्रेस का दिसंबर 1928 में सम्मेलन इसी के समय होता है। सर्वदलीय समिति का आयोजन एवं इसके द्वारा मोतीलाल नेहरू के नेतृत्व में भारत के लिए संविधान तैयार करने के लिए एक समिति का गठन होता है। तो जो पहली बार संविधान तैयार करने वाली समिति का गठन होता है, उसके मुख्य जो नेता थे वो मोतीलाल नेहरू थे और मोतीलाल नेहरू भारत के प्रथम प्रधानमंत्री जवाहरलाल नेहरू के पिता थे। समिति द्वारा अगस्त 1928 में नेहरू रिपोर्ट प्रस्तुत की गई और इस रिपोर्ट के अनुसार हिंदू महासभा एवं मुस्लिम लीग जो थे, जो ये रिपोर्ट लाई गई थी संविधान बनाने के लिए, तो इसका विरोध किया था हिंदू महासभा और मुस्लिम लीग ने। लॉर्ड इरविन द्वारा उन्नीस सौ उनतीस में दीपावली की घोषणा की गई थी। दीपावली पे कुछ स्पेशल घोषणाएँ की गई थी। दिसंबर उन्नीस सौ उनतीस में कांग्रेस द्वारा लाहौर अधिवेशन एवं पूर्ण स्वराज का संकल्प लाया गया था और 26 जनवरी 1930 को पहला स्वतंत्रता दिवस निश्चित किया गया था और इसी वजह से भारत का संविधान 26 जनवरी को ऑफिशियली लागू किया गया, जबकि संविधान पहले बन के तैयार हो गया था। 26 नवंबर को संविधान के कुछ चीज़ें लागू कर दी गई थी और बाकी चीज़ें 26 जनवरी को लागू की गई, क्योंकि 26 जनवरी को पहली बार कांग्रेस ने स्वतंत्रता दिवस की घोषणा की थी। 22 मार्च 1930 को गांधी जी द्वारा दांडी मार्च शुरू किया गया और साथ में सविनय अवज्ञा आंदोलन शुरू किया गया था। तो 1930 में कांग्रेस द्वारा प्रथम गोलमेज सम्मेलन का बहिष्कार भी किया गया था और गांधी इरविन समझौते के बाद 1931 में गांधी जी ने सविनय अवज्ञा आंदोलन वापस ले लिया था।
लॉर्ड वेलिंगटन 1931 से 1936 तक भारत का वाइसराय रहता है। गांधी द्वारा दूसरे गोलमेज सम्मेलन में भाग लिया गया उन्नीस सौ सितंबर 1931 में और सम्मेलन की जो सम्मेलन था वो असफल रहा। गांधी जी के बीच और उनके बीच अंग्रेज़ों के बीच बात नहीं बन पाई। गांधी की भारत वापसी और आंदोलन की पुनः शुरुआत। तो 1934 में आंदोलन पूर्णतः बाद में समाप्त कर दिया गया, लेकिन जो द्वितीय गोलमेज सम्मेलन के बाद जब गांधी ब्रिटेन से भारत वापस आते तो उन्होंने एक बार फिर से आंदोलन शुरू किया था और 1934 में आंदोलन पूर्णतः समाप्त किया गया। कांग्रेस के बिना प्रतिनिधित्व में तीसरा गोलमेज सम्मेलन 1932 में हुआ था तो तीसरे गोलमेज सम्मेलन में कांग्रेस शामिल नहीं हुई थी और तीनों गोलमेज सम्मेलन में भाग लेने वाले भारतीय नेता थे भीमराव अंबेडकर। 1932 ईस्वी में ब्रिटिश प्रधानमंत्री रैमजे मैकडोनाल्ड द्वारा कम्युनल अवार्ड की घोषणा की गई। कम्युनल अवार्ड जो था उसका कांग्रेस ने भारी विरोध किया था। यरवदा जेल में गांधी द्वारा आमरण अनशन और गांधी और अंबेडकर के बीच 1932 में पूना पैक्ट भी इसी के समय हुआ था। तो यरवदा जेल में गांधी जी ने आमरण अनशन इसीलिए किया था क्योंकि ये कम्युनल जो भारत को बांटने की कोशिश की गई थी अंग्रेज़ों द्वारा, ये कम्युनल अवार्ड टाइप से। और उसके बाद अंबेडकर और गांधी जी के बीच 1932 में पूना पैक्ट साइन होता है। 1935 में ईस्वी में गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट, जो भारत के आज के संविधान का लगभग अधिकतर भाग जो लिया गया है वो 1935 के गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट से लिया गया है। तो ये government of India act Bharat का तत्कालीन संविधान था। 1935 ईस्वी में बर्मा भारत से अलग हो जाता है और ये जो गवर्नमेंट इंडिया एक्ट था इसके तहत ऐसा होता है। 1934 ईस्वी में आचार्य नरेंद्र देव और जयप्रकाश नारायण द्वारा सोशलिस्ट कांग्रेस पार्टी की स्थापना की गई, जो कांग्रेस पार्टी की ही एक विंग थी, सोशलिस्ट विंग। 1936 ईस्वी में संपूर्ण भारत किसान सभा की स्थापना भी की जाती है। लॉर्ड लिन लिथगो 1936 से 1943 तक वाइसराय रहता है। 1937 में अनेक प्रांतों में कांग्रेस का मंत्रिमंडल बनता है इसके कार्यकाल में। और उन्नीस सौ उनतालीस में सुभाष चंद्र बोस कांग्रेस के अध्यक्ष थे और वो अध्यक्ष पद से इस्तीफा दे देते हैं।
और सदस्यता से भी बोस एवं उनके समर्थकों द्वारा फॉरवर्ड ब्लॉक की स्थापना की गई उन्नीस सौ उनतालीस में। और द्वितीय विश्व युद्ध की शुरुआत होती है उन्नीस सौ उनतालीस में, जिसके बाद कांग्रेस मंत्रिमंडल द्वारा जो जितना भी कांग्रेस मंत्रिमंडल था राज्यों में या कहीं पे भी या सेंटर में, तो उन लोगों ने त्याग पत्र दे दिया था। उन्नीस सौ उनतालीस ईस्वी में कांग्रेस मंत्रिमंडल के त्याग पत्र को मुस्लिम लीग द्वारा मुक्ति दिवस के रूप में मनाया जाता है। तो ये क्वेश्चन कई बार पूछा जाता है कि मुक्ति दिवस क्यों मनाया गया था और किसके द्वारा मनाया गया तो इसलिए मनाया गया था कि कांग्रेस मंत्रिमंडल ने त्यागपत्र दिया था और ये मुस्लिम लीग द्वारा मनाया गया था उन्नीस सौ उनतालीस में। 23 मार्च 1940 को मुस्लिम लीग द्वारा लाहौर प्रस्ताव में मुस्लिमों के लिए एक अलग राज्य, वैसे राज्य नहीं, एक अलग देश की मांग की बात की गई थी और बाद में इसी सत्र में जिन्ना ने दो देशों के सिद्धांत, टू नेशन थ्योरी की बात भी कही थी और टू नेशन थ्योरी जो थी उसको स्टेबल किया उन्नीस तेईस मार्च 1940 के लाहौर प्रस्ताव में। 1940 में लिन लिथगो द्वारा अगस्त प्रस्ताव कांग्रेस द्वारा इसे अस्वीकृत किया गया और गांधी जी द्वारा सत्याग्रह की शुरुआत की गई। 1941 में सुभाष चंद्र बोस द्वारा भारत, जो सुभाष चंद्र बोस भारत से भाग निकल गए। मार्च 1922 में क्रिप्स मिशन द्वारा भारत को स्वशासन का प्रस्ताव और कांग्रेस द्वारा इसका बहिष्कार। तो इन लोगों ने भारत को स्वशासन का प्रस्ताव दिया था जो डोमिनियन स्टेट टाइप का था और कांग्रेस ने इसका पूर्ण बहिष्कार किया था। 8 अगस्त 1942 को कांग्रेस द्वारा भारत छोड़ो आंदोलन की शुरुआत की जाती है और सभी बड़े कांग्रेसी नेताओं को बंदी बना दिया जाता है। लॉर्ड वेवले 1943 से उन्नीस सौ सैंतालीस तक भारत का वाइसराय रहता है। चक्रवर्ती राजगोपालाचारी द्वारा सी आर फार्मूला प्रस्तुत करना और इस पर 1944 में गांधी जिन्ना वार्ता होती है, लेकिन ये वार्ता असफल रहती है। तो ये कोशिश थी मुस्लिम लीग और कांग्रेस के बीच एकता लाने की, लेकिन ये वार्ता असफल रहती है। वेवले योजना 1945 में और इस पर विचार करने के लिए शिमला सम्मेलन बुलाया गया था, लेकिन ये सम्मेलन भी असफल रहता है। और नौसैनिकों का विद्रोह होता है 1946 में, इसकी वजह से आईएनए पर मुकदमा चलाया जाता है। लॉरेंस क्रिप्स और अलेक्जेंडर तीन सदस्यों का कैबिनेट मिशन तथा कांग्रेस के और लीग दोनों द्वारा इसकी स्वीकृति। 1946 में कैबिनेट मिशन आता है। लॉरेंस क्रिप्स और अलेक्जेंडर इसके सदस्य थे, तीन सदस्य जो ब्रिटिश कैबिनेट के सदस्य थे। तो उन्होंने 1946 में कैबिनेट मिशन लाया गया और इस कैबिनेट मिशन को मुस्लिम लीग और कांग्रेस दोनों ने स्वीकृत किया।
सितंबर 1946 में कांग्रेस द्वारा अंतरिम सरकार का गठन किया गया। 17 अगस्त 1946 ईस्वी को लीग द्वारा डायरेक्ट एक्शन डे की शुरुआत की गई, डायरेक्ट एक्शन डे मनाया गया। लेकिन उन अक्टूबर 1946 में इसका अंतिम सरकार में शामिल हो जाना तथा संविधान सभा से अलग होना था। तो ये जो डायरेक्ट एक्शन डे था, ये 17 अगस्त 1946 को मुस्लिम लीग द्वारा लाया जाता है। लेकिन अक्टूबर 1946 में जो अंतरिम सरकार बनती है उसमें ये लोग शामिल हो जाते हैं, लेकिन ये संविधान सभा नहीं थी, ये संविधान सभा से अलग थे। इसके बाद जो आखिरी ब्रिटिश नुमाइंदा या ब्रिटिश गवर वाइसराय या गवर्नर जनरल कहिए, तो वैसे वाइसराय थे, आखिरी वाइसराय थे वो लॉर्ड माउंटबेटन थे, जो मार्च से अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस तक भारत के वाइसराय रहते हैं। और इसी के तहत माउंटबेटन योजना आती है, जिसमें भारत पाकिस्तान का विभाजन होता है और भारत पाकिस्तान अलग-अलग देश बनते हैं और भारत को स्वतंत्रता की प्राप्ति होती है। तो इसे ही लॉर्ड माउंटबेटन प्लान कहा जाता है। और इसके बाद लॉर्ड माउंटबेटन को स्वतंत्र भारत का पहला गवर्नर जनरल भी बनाया जाता है। तो इस तरह से हमारा ये आज का वीडियो कंप्लीट होता है। अगले वीडियो में हम ब्रिटिश राज में हुए अन्य चीज़ों के बारे में पढ़ेंगे। तो दोस्तों देखते रहिए चैनल को, सब्सक्राइब करें, शेयर करें, लाइक करें। Thank you.